दोस्तों नमस्कार। इस क्लास में अभी तक दो क्लासेस हो चुकी हैं Magnetisation के ऊपर, ये तीसरी क्लास है। इस क्लास में हम लोग बात करेंगे शेप्स ऑफ मैग्नेट्स के बारे में, चुंबकों की आकृति। जैसा हमारा प्रयोग रहता है, अनुप्रयोग जिस प्रकार का रहता है, उसी प्रकार के चुंबक बनाए जाते हैं। तो इसके बाद हम लोग देखेंगे कि किन-किन तरीकों से, किन-किन मेथड्स की सहायता से चुंबक बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले आइए देखते हैं शेप्स ऑफ मैग्नेट्स के बारे में। देखिए, कुछ विशेष प्रकार के शेप हैं। अब ये पूरे मैग्नेट, चूँकि ये सारे कौन से मैग्नेट हैं, हम लोग को जाना चाहिए कि ये परमानेंट मैग्नेट हैं। सॉरी, परमानेंट मैग्नेट है। परमानेंट मैग्नेट का मतलब अस्थायी चुंबक है। अब ये अस्थायी चुंबक है, यानी एक बार इनको बना दिया गया तो ये क्या होंगे, इसमें चुंबकीय शक्ति रहेगी, लेकिन कब तक रहेगी, जब तक इसका हम लोग मेंटेनेंस सही से रखेंगे, रख रखाव सही से करेंगे। यदि इसके ऊपर हथौड़े से बार बार वार किया गया या इसको कई टुकड़ों में तोड़ दिया गया तो क्या होगा, इसकी, इसका जो Magnetisation है वो डीमैग्नेटाइज हो जाएगा। पिछली क्लास में हमने देखा था demagnetising property of a magnet. So start करते हैं बार मैग्नेट से। तो देखिए, सिंपल सा एक लोहे का छड़ है, उसी को बोलते हैं बार मैग्नेट। अगर वो मैग्नेट है, लोहे के छड़ रूप में है, तो उसको बोला जाएगा बार मैग्नेट। तो ऐसे आयताकार क्षेत्र में, आयताकार आकृति में आपको मार्केट में बहुत सारे चुंबक मिल जाएँगे जिन्हें हम बार मैग्नेट बोला जाता है। मोस्टली ये लोग इसको अगर नॉर्मली बात करें तो लोग पेपर वेट के लिए इन सारे मैग्नेट्स का यूज करते हैं। दूसरा है हॉर्स शू मैग्नेट। हॉर्स शू का मतलब घोड़े की नाल। अगर जो घोड़े की नाल है, आपने देखा होगा कि घोड़े का जो फुट होता है कुछ इस प्रकार का रहता है, इस प्रकार सा घो-, इस प्रकार का ऐसे घोड़े का पैर रहता है। तो इसके पैरों में नाल ठोकी जाती है। नाल ठोकने का मतलब क्या होता है कि लोहे का एक कवरअप इसमें लगाया जाता है। चूँकि होता क्या है कि जो घोड़े का नाखून है काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है और इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि उसको दौड़ने में प्रॉब्लम होती है, इसलिए और कभी-कभी बिना नाल के घोड़े दौड़ते हैं तो उनका नाखून भी फट जाता है, उसमें से खून आने लगता है, तो उन्हें परेशानी होती है। तो जो लोग घोड़ा रखते हैं, जिन लोगों के पास घोड़े हैं, वो लोग हमेशा घोड़े के पैरों में नाल ठोक के रखते हैं। तो नाल कुछ इस प्रकार का होता है, तो इसमें ऐसे एक नाल प्रकार का ऐसे ठोका जाता है और बाद में क्या होता है कि उनके नाखून को काटा जाता है। तरह-तरह के वीडियो हैं यूट्यूब पे पड़े होंगे, आप उसको देख सकते हैं। तो घोड़े की नाल प्रकार का, अगर इस प्रकार का सपोज़ कोई बार मैग्नेट है उसे हमने क्या किया, मोड़ दिया। मोड़ देने से क्या हो जाएगा, वो इस तरीके से मोड़ा यू आकार में, ऐसे होता है ना यू आकार, यू अंग्रेजी वर्णमाला का यू। तो यू आकार में अगर कोई चुंबक है तो इसको बोलेंगे हॉर्स शू मैग्नेट। अब ये जिसका जैसा रिक्वायरमेंट है उस जगह पे ये यूज आते हैं। तीसरा है रिंग मैग्नेट। रिंग मैग्नेट का मतलब अंगूठी जो होता है गोल कलर का, सॉरी गोल कलर का नहीं, गोल रिंग होता है। रिंग हमेशा हाथों में पहनी जाती है, तो सर्कल टाइप का होता है, तो इसी को बोलते हैं। अगर ये किसी बार को इस तरीके से मोड़ के बनाया जाए, पहले क्या किया जाता है, एक रिंग बना लिया जाता है, फिर उसके ऊपर इंडक्शन प्रोसेस से उसको मैग्नेट बनाया जाता है। तो उस प्रकार के जो मैग्नेट हैं वो रिंग मैग्नेट कहलाते हैं। नेक्स्ट है फोर्थ है सिलेंड्रिकल। काफ़ी इजी है, सिर्फ नाम देखिए और आकार देखिए, आपको तैयार हो जाएगा। आपको ये याद रखना होगा कितने प्रकार के होते हैं, चूँकि नाम भी काफ़ी आसान है, शेप के आधार पर नाम भी आसान है। सिलेंड्रिकल टाइप ऑफ मैग्नेट, तो ये मैग्नेट ऐसे होते हैं जो सिलेंड्रिकल होते हैं, तो अंदर से खोखला भी होता है और ये सॉलिड फिगर भी होता है। तो जो खोखला फिगर होता है, ध्यान दीजिएगा कि वो सिलेंड्रिकल टाइप ऑफ मैग्नेट नहीं होता है, क्योंकि जब खोखला होगा तो वो क्या हो जाएगा, उसका अगर हम क्रॉस सेक्शन देखें तो वो क्रॉस सेक्शन कैसा होगा, सर्कल होगा। और सर्कल कैसा होगा, टू डी सर्कल होगा, not three D. Three D का मतलब क्या हो गया, थ्री डी का मतलब कि उसके अंदर हाइट का भी मेजरमेंट है, हाइट भी है, एग्जिस्ट कर रहा है, यानी थिकनेस भी उसकी एग्जिस्ट कर रही है। तो इसमें क्या होता है, थिकनेस कम हो जाता है, थिकनेस नहीं होता है अगर होल हुआ तो, तो हॉलो नहीं होता। ये क्या होता है, एक पूरा सॉलिड फिगर होता है, सॉलिड सिलेंडर। अब इस प्रकार के जैसे ये मार्कर है, अगर मान ली जाए कि अंदर से ये हॉलो नहीं है तो ये क्या है, एक बार मैग्नेट है। किस प्रकार का, cylindrical type of bar magnet. Next है स्पेशली शेप्ड मैग्नेट। तो देखिए कुछ स्पेशल शेप के मैग्नेट यहाँ पे बने हैं, इस प्रकार से भी हैं, इस प्रकार से हैं भी, जिनका जिस हमें जिस प्रकार का अनुप्रयोग हम करने जा रहे हैं, जिस प्रकार का अनुप्रयोग है। अब अनुप्रयोग देखिए कहाँ कैसे हो सकते हैं, जैसे ऑटोमेटिक साइकिल हो गया, खिलौने हो गए, डायनेमो हो गया। डायनेमो का मतलब छोटा जनरेटर, छोटा जनरेटर, छोटा डीसी जनरेटर, उसको डायनेमो बोलते हैं। टॉयज हो गए, खिलौने। तो खिलौने कई प्रकार के आते हैं। आप बच्चों के खिलौने देख लीजिए, बहुत सारे ऐसे खिलौने हैं जो मॉल्स में आप जाइए तो छोटी-छोटी कारें हैं आपस में, वो मैग्नेटिक कार हैं, उस पर लोग खेलते हैं। तो उस प्रकार के भी मैग्नेटिक कार्स में अलग-अलग प्रकार के मैग्नेट लगते हैं। तो टॉयज में जिस प्रकार का हमारा हमें टॉय बनाना है, जिस प्रकार के मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को डिमांड है, उस प्रकार के मैग्नेट वो specially shape of shape of magnet उस प्रकार के बनाते हैं। फिर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स में जो भी इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनमें किस किस प्रकार के मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं, तो उनको किस प्रकार का मैग्नेट, किस शेप का मैग्नेट चाहिए वो डिसाइड होता है, फिर उस शेप का मैग्नेट मैन्युफैक्चर कर लिया जाता है, बना लिया जाता है। किस प्रोसेस से? इंडक्शन प्रोसेस से, जो अभी हम लोग आप सीखने वाले हैं। तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद हम लोग देखते हैं methods of making a magnet. दोस्तों <clears throat> देखिए, हमारे पास मेथड्स ऑफ Magnetisation, चुंबक बनाने की कुल तीन विधियां हैं। पहला है टच मेथड, यानी स्पर्श विधि। स्पर्श विधि आपके सामने डायग्राम बने हैं, इसको हम लोग अभी देखेंगे। दूसरा है by the means of electric current, विद्युत धारा के द्वारा, विद्युत धारा की के द्वारा भी हम लोग क्या करते हैं, मैग्नेट बनाते हैं। इसे बोला जाता है magnetic effect of electric current. तीसरा है इंडक्शन मेथड, प्रेरण की विधि से चुंबक बनाना। तो देखिए, इंडक्शन मेथड होता है, इंडक्शन मेथड एक व्यावसायिक मेथड है, commercial method of making permanent magnet. एक व्यावसायिक तरीका है, कमर्शियल मेथड है अस्थायी चुंबक बनाने का इंडक्शन मेथड। तो आइए तीनों को सीखते हैं। सबसे पहले टच मेथड <clears throat> यानी स्पर्श विधि। तो देखिए, स्पर्श विधि में तीन विधियां हैं। एक है सिंगल टच मेथड यानी एकल स्पर्श विधि, डबल टच मेथड यानी द्वि स्पर्श विधि, और तीसरा है डिवाइडेड टच मेथड, विभाजित स्पर्श विधि। तो सबसे पहले समझने का प्रयास करते हैं सिंगल टच मेथड को। देखिए, सिंगल टच मेथड में एक स्टील का बार होगा, यानी एक हमारे पास मैग्नेटिक मटेरियल होगा जिसको हमें चुंबक को बनाना है। तो वो देखिए नीचे हमने रखा है। इस पे एक अस्थायी चुंबक से किसी भी एक सिरे को इस तरीके से इस पे घुमाया जाए। देखिए मैं दिखा रहा हूँ, सपोज ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल। तो नॉर्थ पोल को कुछ इस पे इस तरीके ऐसे इसको रगड़ा जाए कि फिर ये नॉर्थ पोल से ही ऐसे ऐसे इसको अगर रगड़ते जाएंगे रगड़ते जाएंगे तो क्या होगा, आफ्टर सम टाइम्स ये प्रोसेस रिपीटली हम करते जाएंगे तो करते करते क्या होगा, ये जो स्टील का बार है ये एक अस्थायी चुंबक के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। यानी कि इसमें इस मैग्नेट की जितनी भी शक्तियां हैं सब क्या होंगी, धीरे धीरे इसमें परिवर्तित होने लगेंगी। तो ये भी मैग्नेट रहेगा, ऐसा नहीं है कि इसका पूरा का पूरा Magnetisation ही ख़त्म हो जाएगा, मैग्नेट रहेगा, लेकिन साथ साथ क्या होगा, ये इसको भी एक चुंबक के रूप में परिवर्तित कर देगा। तो इसी को कहते हैं सिंगल टच मेथड, यानी एक बार से एक बार किसी एक टच को हम किसी एक पोल को हम टच करा रहे हैं, बार बार इसको इस पर टच करा रहे हैं, यहाँ से ले जा रहे हैं ऐसे ऐसे ले जा रहे हैं यहाँ तक, फिर यहाँ तक, फिर यहाँ तक, ऐसे यूँ कर रहे हैं। तो क्या होगा, at last after some time ये जो स्टील बार है ये एक चुंबक के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। नेक्स्ट दूसरा है double touch method. Double touch method ये कहता है कि दो मैग्नेट्स के बीच में, अब देखिए इसमें सिर्फ एक स्टील बार और एक मैग्नेट की आवश्यकता थी, लेकिन इसमें चार अस्थाई जो चार अस्थाई बार मैग्नेट्स हैं इनकी आवश्यकता पड़ेगी। दो बार मैग्नेट्स को नीचे रखा हमने, एक को नॉर्थ पोल पे, एक को नॉर्थ पोल से हमने लगाया, एक को साउथ पोल से। दोनों के पोल्स पे हमने इस तरीके से एक स्टील के रॉड को रख दिया जिससे हमें चुंबक को बनाना है। अब इसके बीच में हमने एक <clears throat> non magnetic material रख दिया, यहाँ पे एक हमने एक नॉन मैग्नेटिक मटेरियल और रख दिया। अब हमारे हमने दो चुंबक लिए, हमने दो चुंबक लिए और दोनों के अलग-अलग पोल होंगे। हमने क्या किया, इस तरीके से इसको इस पर रगड़ना शुरू किया, ऐसे ऐसे यूँ रगड़ना शुरू किया। तो एट लास्ट क्या होता है, ये जो बार है, स्टील का जो छड़ है, वो एक चुंबक के रूप में आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद परिवर्तित हो जाएगा। तो जब परिवर्तित होगा तो देखिए किस रूप में, अब इसके पोल्स किस प्रकार बनेंगे। पोल्स इस प्रकार बनेंगे कि अगर देखिए हम जिस पोल से, जो पोल यहाँ है यानी नीचे वाला जो मैग्नेट है जिस पे ये रखा गया है, अगर ये भी साउथ है और साउथ पोल से हम ऐसे कर रहे हैं तो क्या होगा, ये नॉर्थ पोल बनेगा। अगर ये नॉर्थ है, दोनों नॉर्थ नॉर्थ पे रख के नॉर्थ को ही हम क्या कर रहे हैं, ऐसे लगा रहे हैं, ऐसे ऐसे इस पर रगड़ रहे हैं, तो क्या होगा, टच करा रहे हैं, तो ये साउथ पोल बनेगा, अपोजिट पोल्स ऐसे बनेगा। तीसरा डिवाइडेड टच मेथड। तीसरा जो मेथड है डिवाइडेड टच मेथड, तो इसमें भी हमें टोटल चार मैग्नेट्स की ज़रूरत पड़ती है। तो इसमें हमने किया क्या है, इसमें ये जो बीच का नॉन मैग्नेटिक मटेरियल है उसको हमने हटा दिया है। तो हटाने के बाद क्या किया है, सेम प्रोसेस वैसे ही क्या करेंगे, ऐसे रिपीट करेंगे, ऐसे रिपीट करते जाएंगे, ऐसे एक साउथ है एक नॉर्थ है, नॉर्थ है साउथ, ऐसे ऐसे रिपीट करते जाएंगे। तो ऐसे रिपीट प्रोसेस को बार बार रिपीट करने से क्या होगा, कुछ समय बाद ये जो स्टील का बार है, यहाँ पे देख लेते हैं, स्टील का जो बार है ये एक चुंबक के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद हम लोग देखते हैं by the means of electric current, electric current के द्वारा कैसे चुंबक बनाए जाते हैं।
दोस्तों, आइए हम लोग देखते हैं दूसरी विधि by means of electric current विद्युत धारा के द्वारा एक चुंबक को कैसे बनाया जाता है। इस मेथड से जो चुंबक बनता है उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट। इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह ये यूज होते हैं। तो आइए देखते हैं इसको। ये हमारे पास एक माना एक एल लेंथ का एक स्टील का बार है। इसके ऊपर हमने क्या किया, ऐसे इसको कॉयल कर दिया। इसके ऊपर हमने क्या किया, एक वायर से इसको इस तरीके से कॉयल कर दिया, कुंडलित कर दिया। इसमें कुंडली हमने लपेट दिया इसको। अब क्या करेंगे, देखिए अब क्या करेंगे, इस कुंडली को हम डीसी सप्लाई देंगे। डीसी सप्लाई का मतलब डायरेक्ट करंट सप्लाई। तो डीसी सप्लाई देंगे इसको, यहाँ मैं लिख देता हूँ। जब इसको डीसी सप्लाई देंगे तो इसमें क्या होगी, धारा प्रवाहित होगी, आई आई धारा प्रवाहित होगी। तो ये धारा देखिए कैसे प्रवाहित होगी, इसका पथ यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, इसका पथ, ये धारा इसमें ऐसे प्रवाहित हो रही है, इसमें, फिर ये अंदर से उस साइड से आएगा, फिर ये ऐसे, फिर ये अंदर से ऐसे आएगा, फिर ये ऐसे, फिर ये अंदर से, यहाँ पे देखिए ये ऐसे अंदर से आएगा यूँ, इसमें फिर ऊपर की तरफ, ये फिर ये ऊपर से ऐसे आ रहा है, फिर ये इसमें ऊपर की तरफ, फिर ऊपर से ऐसे, ऐसे ऊपर की तरफ, ऐसे ऊपर, फिर यहाँ से ऊपर की तरफ गया और यहाँ से नीचे की तरफ ऐसे आ गया। तो देखिए धारा, एक ही धारा प्रवाहित हो रही है। तो जब इसमें धारा प्रवाहित होगी तो क्या होगा, जब इसमें धारा प्रवाहित होगी तो फ्लेमिंग के राइट हैंड थंब रूल से ये कहता है, फ्लेमिंग का राइट हैंड थंब रूल ये कहता है, राइट हैंड रूल, कि अगर किसी, यदि किसी मैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर अगर कॉयल किया गया है तो अगर कॉयल की दिशा को हम इस तरीके से, कॉयल को इस तरीके से पकड़ें, उसकी वाइंडिंग को, यानी उसके ऊपर जो कुंडली की गई है, कुंडली को इस प्रकार से पकड़ें कि उंगलियों की जो डायरेक्शन है वो अगर करंट की दिशा दिखाए, उंगलियों की डायरेक्शन क्या दिखाए, करंट की दिशा दिखाए, तो जो अंगूठा होगा, thumb will always represent the north pole. अंगूठा हमेशा नॉर्थ पोल को रिप्रेजेंट करेगा, यानी इधर क्या होगा, नॉर्थ पोल बनेगा। अंगूठा हमेशा नॉर्थ पोल दिखाएगा। और जब ये नॉर्थ पोल होगा तो जाहिर सी बात है जब ये मैग्नेट हो रहा है तो टू पोल्स इधर साउथ पोल बनेगा, राइट। एक बार इसको फिर देखिए, जब इसको डीसी सप्लाई देंगे तो फ्लेमिंग के राइट हैंड थंब रूल के अकॉर्डिंग उंगलियों की दिशा क्या होगी, उंगलियों की दिशा, अगर करंट की दिशा है उंगलियों की दिशा, तो नॉर्थ पोल हमेशा क्या दिखाएगा, अंगूठा क्या दिखाएगा, हमेशा नॉर्थ पोल बनाएगा। ये ध्यान देना है कि हमें राइट हैंड का यूज़ करना है। ऐसे ऐसे नॉर्थ पोल दिखाएगा और ये वाला पोल साउथ हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है, अब ये जो इसके अंदर जो भी बार है वो क्या हो जाएगा, एक मैग्नेट हो जाएगा। जब मैग्नेट हो जाएगा तो इसमें ऐसे मैग्नेटिक फ्लक्स लाइंस ऐसे प्रवाहित होने लगे, कुछ इस प्रकार से, इस पर। तो ये एक मैग्नेट बन जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसमें एक्सप्लेनेशन है। बाकी इसमें एक्सप्लेनेशन के अलावा अगर बोलेंगे कि थ्योरी, तो थ्योरी जो मैं बोल रहा हूँ वो सारी चीज़ें आप थ्योरी में लिख सकते हैं। एक इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम लोग इंडक्शन मेथड को देखते हैं। दोस्तों अभी तक हमने तीन मेथ, दो मेथड्स देखे, टच मेथड और by means of electric current. आइए हम लोग बात करते हैं इंडक्शन मेथड के बारे में। इंडक्शन मेथड यानी प्रेरण विधि। देखिए ये जो विधि है ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेट बनाने का, जैसे टेलीफोन में यूज़ करते हैं, स्पीकर्स में यूज़ करते हैं, खिलौनों में यूज़ करते हैं, इसके साथ साथ और भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह में यूज़ करते हैं। तो इससे क्या होते हैं, परमानेंट मैग्नेट इस बनाने की विधि है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग परमानेंट, परमानेंट मैग्नेट इस विधि से बनाए जाते हैं। तो देखिए ये विधि कैसे परमानेंट मैग्नेट बनते हैं। तो दो कॉयल को देखिए, एक आयरन का कोर होता है, एक आयरन का कोर होता है, कोर के दोनों साइड में हमने, कोर के दोनों साइड क्या होता है, एक कॉयल कुंडलित बार रखा होता है, कुंडलित बार होता है, और इस कुंडलित बार को डीसी सप्लाई दिया जाता है। कोर खाली रहता है, इस कोर को डीसी सप्लाई दिया जाता है। जब इसको डीसी सप्लाई स्विच को जब ऑन करेंगे तो क्या होगा, ये जो एक स्टील का बार होता है, आप देख लीजिए इसको स्टील का बार लिखेंगे, इसको स्टील का बार, जो स्टील का बार होता है जिस जो मैग्नेटाइज नहीं होता है, इसको मैग्नेटाइज करने के लिए इसमें दिया जाता है, इसमें कोर में रख दिया जाता है, फिर इसको डीसी सप्लाई के को ऑन किया जाता है, यानी स्विच को ऑन किया। तो स्विच को ऑन करने के कुछ देर ही बाद क्या होता है, ये जो स्टील का बार है, ये एक स्ट्रांग मैग्नेट बन जाता है। फिर सप्लाई को ऑफ करके हम क्या करते हैं, इस स्ट्रांग मैग्नेट को बाहर निकाल लेते हैं और ये हमेशा ऐसे ही एक स्ट्रांग मैग्नेट के रूप में वर्क करता है, जिसका प्रयोग, जिसका अनुप्रयोग भिन्न-भिन्न चीज़ों में होता है। तो ये इतनी सारी मेथड्स हैं, ये मेथड्स थे मैग्नेट के बनाने के। आज के लिए दोस्तों इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कुछ और भी सारी चीज़ें बात करेंगे, जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के बारे में बात करेंगे, magnetic flux intensity, magnetic field density, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे जिनके कुछ न्यूमेरिकल पॉइंट्स होंगे और जिनके फार्मूले बेस्ड चीज़ें होंगी। तो आज के लिए इतना ही। अभी तक जो थ्योरी का पोर्शन चल रहा था, जिसमें हमें सिर्फ एक्सप्लेनेशन सा समझना, समझना था, वो अभी तक हुआ है। बाकी अभी जो भी बात करेंगे इसमें कुछ डेफिनेशंस हैं, कुछ फार्मूले हैं, इन फार्मूलों का यूज करके न्यूमेरिकल्स भी पूछे जाते हैं। इसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मैग्नेटिज्म है कि इलेक्ट्रिक फील्ड से इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी से मैग्नेटिज्म की तरफ कैसे जाते हैं। फिर मैग्नेटिक सर्किट है और डिफरेंट टाइप ऑफ और भी मैग्नेटिज मैग्नेटिज्म से रिलेटेड चीज़ें हैं, तो उनको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। ये आप देखिएगा, ये तीसरा लेक्चर है मैग्नेटिज्म पे, तो अभी मेरे ख्याल से तीन या चार लेक्चर और इस पे होंगे और पूरी तरीके से ये ख़त्म हो जाएगा। अगर आपको कोई डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम सब मिलके इस डाउट को क्लियर करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।